हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ही चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे Bengal vs Hyderabad के बीच जो मैच होने वाला है यहाँ पे सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी का इस मैच की वीडियो। इसमें मैं आपको स्मॉल लीग के साथ Grand League की टीम देने वाला हूँ, प्लस आपके साथ मैं बाई के पिक्स शेयर करने वाला हूँ और यहाँ पे एक चीज़ बताऊँगा आपको, मैं बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्लेयरों के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पे नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है। पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको सिंपली करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल के लिंक पे क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा। Then उसको ज्वाइन कर लेना। Grand League में Rank 1 की फोटो लगी होगी। तो एक चीज़ आपको ध्यान रखने के टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे कमेंट में जो आपको लिंक दिया है ना, उसी का आपको यूज़ करना है, तभी आप हमारे सही और ओरिजिनल चैनल के साथ जुड़ पाओगे। तो करते हैं आप वीडियो को स्टार्ट। पर फिलहाल अभी तक देखा जाए आपको क्या पता होना चाहिए कि टीम कौन सी स्ट्रॉन्ग निकल के आ रही है। अभी तक बंगाल ने दो मैच खेले और दोनों के दोनों अपने मैच विन करे हैं। वहीं बात करें हैदराबाद की तो दो में से एक मैच विन करा, एक लॉस करा है। तो हैदराबाद की थोड़ी जो टीम दिख रही है वो थोड़ी अनबैलेंस दिख रही है, इतनी अच्छी दिख नहीं रही। पर बंगाल की देखें तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस दे रही है टीम और अच्छी खासी दिख भी रही है। तो मान के चलो कि सिक्सटी फोर्टी का कॉम्बिनेशन, मान के चलो कि सिक्सटी परसेंट चांस यहाँ पे बंगाल के जीतने के रह सकते हैं और यहाँ पे हैदराबाद के रह सकते हैं फोर्टी परसेंट। बाकी यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे मैच होने वाला है ईडन गार्डन में। अब ईडन गार्डन में जो कोलकाता में जो सिचुएटेड है उस पर आपको क्या रहने वाला है एक्सपेक्टेड स्कोर आप देखोगे तो ईडन गार्डन का इंडिया के टॉप में ध्यान से टॉप टू बिग बिगेस्ट ग्राउंड्स में से आता है। अगर देखा जाए तो बाउंड्रीज बहुत बढ़िया है, तो इसलिए छक्के मारना इतनी ईजी नहीं होने वाला। और बैट अगर बॉल बैट पे अच्छी नहीं आती और टाइम नहीं ना हो तो विकेट बैट्समैन मतलब जल्दी मतलब बैट्समैन आउट हो सकता है। तो इसके इसका ये देखने को मिलने वाला है कि एक तो दूसरा मैच है कि मैच है वो नाइट में है, तो नाइट में आपको ड्यू फैक्टर देखने वाला है। ड्यू फैक्टर का ये फैक्टर रहता है कि बाद में जो टीम बॉल बैट जो पहले टीम टॉस जीतेगी वो पहले आपको बॉलिंग करते हुए दिखेगी ताकि वो ड्यू फैक्टर से बचे। इसलिए टीम जो टॉस जीतेगी 99% चांस नजर आता है कि वो आपको पहले बॉलिंग करते हुए नजर आएगी। तो बाकी देखते हैं यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे थोड़ी फेवरेबल बनाएंगे यहाँ पे बंगाल की टीम को फेवर करते हुए टीम। तो बात करें बंगाल का, आपको दिख जाए कि बैटिंग ऑर्डर क्या रहने वाला। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे श्रीवत्स गोस्वामी आपको अगर मतलब अगर मैं आपको बताऊँ ईडन गार्डन पे मान के साथ चल सकते हो, आपकी एक अच्छी खासी बैटिंग पिच है, बट आप एक बड़ी बाउंड्री से तो विकेट भी गिरने के ज़्यादा चांस रहेंगे। तो मान के चलो ऑन एन एवरेज आपको वहाँ पे 160 के और 165 के अराउंड आपको एवरेज स्कोर देखने को मिल सकता है। बाकी जो टीम है हैदराबाद की थोड़ी बैटिंग से थोड़ी वीक नज़र आ रही है, तो मुझे लगता है कि अगर हैदराबाद पहले बैटिंग करेगी तो डेढ़ सौ के आसपास स्कोर बनेगा। अगर यहाँ पे बंगाल टीम पहले करेगी बैटिंग तो यहाँ पे मान के चलो कि यहाँ पे अच्छा खासा स्कोर आपको देखने को मिल सकता है। तो बैटिंग ऑर्डर आपको ये दिखने वाला श्रीवत्स गोस्वामी आपको ओपनिंग करते हुए नजर आएगा। यहाँ पे देखे तो विकेट कीपिंग करने वाला टीम के लिए। और I think अगर आपने एक महीने पहले भी नहीं हुआ, एक महीना भी नहीं बीता शायद, अगर आपने मेरे साथ अगर रेगुलरली बेसिस पे रॉक्स बंगाल टी ट्वेंटी लीग्स खेली होंगी तो आपको I think Bengal के ए टू जेड सारे प्लेयरों के नाम पता होंगे जितने नीचे अभी तक खेल रहे हैं। तो मतलब हमें अच्छे खासे बंगाल के डोमेस्टिक प्लेयरों की नॉलेज भी है। बात करो तो यहाँ पे रहने वाला है यहाँ पे श्रीवत्स गोस्वामी जो ओपनिंग करने वाला प्लस विकेट कीपिंग। और इसकी सबसे खास बात यह है कि अंडर नाइनटीन खेल चुका है इंडिया के लिए जब विराट कोहली खेला था और बहुत एक्सपीरियंस प्लेयर है। और अभी रिसेंट में अगर आपको याद हो IPL में भी खेला था हैदराबाद के लिए। तो यहाँ पे कंटिन्यूसली बहुत अच्छा प्लेयर है, बट कंसिस्टेंट भी है। और यहाँ पे अगर देखा जाए तो मेरे को लगता है कि हमारे लिए एक अच्छा पिक रहेगा कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए। बाकी सेम बात करें यहाँ पे विवेक सिंह के बारे में, तो विवेक सिंह ने अभी तक बहुत अच्छी परफॉर्मेंस करी है और अभी तक सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जो चल रही है उसमें सेकंड हाईएस्ट रन गेटर रहा है और पहले मैच में, इस मैच में सेंचुरी लगा दी और उससे पहले वाले मैच में फिफ्टी फोर करके आ रहा है। तो अपनी बहुत अच्छी फॉर्म में चल रहा है और उसका सिलेक्शन रेट पंद्रह परसेंट के आसपास है। तो ध्यान रखना विवेक सिंह के ऊपर ध्यान बना के चलना कि बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, तो टीम में रख के चलना, सिर्फ पंद्रह परसेंट सिलेक्शन है। बाकी बात करेंगे यहाँ पे अनुस्तुप मजुमदार जो उनका कैप्टन है। अब आपको थोड़ा क्या होने वाला है, जब आप टीम बनाओगे तो आपको सात ही प्लेयर लेने पड़ते हैं टीम के, तो यहाँ पे आपको शायद अनुस्तुप मजुमदार को थोड़ा ड्रॉप करना पड़ सकता है, क्योंकि देखो मैं श्रीवत्स गोस्वामी को मिस नहीं कर सकता, ना विवेक सिंह को मिस करने वाला, ना मनोज तिवारी को। देखो मनोज तिवारी मेरे ख्याल से इनकी टीम में सबसे बढ़िया और सबसे एक्सपीरियंस और जिसको एक इंटरनेशनल लेवल का बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस और लंबे टाइम से खेलते हुए आ रहा है, IPL हो या फिर इंडिया के लिए खेल चुका है। तो यहाँ पे मनोज तिवारी को मैं रखने ही वाला हूँ और खास कर से कब रखूँगा टीम में, जब यहाँ पे टीम पहले बैटिंग करेगी इनकी बंगाल की। और दूसरी बात सबसे बड़ी है कि आ, कि आपने अगर आपको नहीं पता तो मैं Manoj Tiwari part time bowling भी कर लेता है, बट अभी तक दो मैच में बॉलिंग करी नहीं है, तो मेरे को लगता है बॉलिंग करते आपको जल्दी ही नजर आ सकता है। तो इसलिए मैं मनोज तिवारी को तो मैं किसी कॉस्ट में मिस नहीं कर सकता, क्योंकि गेम चेंजर प्लेयर है और अपने दम पे मैच पर लड़ सकता है। बाकी बात करें यहाँ पे शहबाज अहमद, आपने इसको IPL में खेलते हुए देखा होगा, किसके लिए? रॉयल चैलेंजर बेंगलोर के लिए। रॉयल चैलेंजर बेंगलोर के लिए आपने इसको दो से तीन मैच खेलते हुए देखा इसी सीजन में। और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है और बैटिंग अच्छी कर लेता है। सिलेक्शन रेट में भी कम हो फिर भी मैं इसको टीम में लेने वाला और आपके लिए वाइस कैप्टनसी की बहुत अच्छी पिक रहने वाला है, क्योंकि अगर ये बैटिंग से ही पॉइंट देने वाला आपको प्लस बॉलिंग दोनों से, तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहेगा हमारे लिए। और बाकी बात करें यहाँ पे मैं लेता हूँ फिर कैफ अहमद के बारे में, तो कैफ अहमद को अगर आपने rocks rocks Bengal T twenty अगर फॉलो करा होगा तो एक मैच में इसने I think सौ के आसपास रन बनाए थे टी ट्वेंटी मैच में बंगाल के डोमेस्टिक में। बट यहाँ पे देखोगे तो बैटिंग ऑर्डर इनका बहुत ही स्ट्रॉन्ग है टॉप ऑर्डर में, तो मुझे लगता है कि शायद कैफ अहमद की बैटिंग ना आ पाए। और अगर बाई चांस बंगाल पहले बैटिंग करती है, अगर आपको रिस्क लेने का बहुत शौक है और बंगाल पहले बैटिंग कर जाए तो आप Grand League में ट्राई कर सकते हो कैफ अहमद को, क्योंकि मुझे अभी तक वाली इनिंग याद है जिसने डोमेस्टिक में खेली थी अपने बंगाल में ही सौ रन की। बाकी बात करें यहाँ पे होने वाला है ऋतिक चटर्जी। ऋतिक चटर्जी एक ऑलराउंडर है और उतनी ही अच्छी बैटिंग कर लेता है, ये आपने बंगाल टी ट्वेंटी लीग में देख लिया होगा। और ऋतिक चटर्जी बैटिंग के साथ बॉलिंग भी करेगा, आपसे चार ओवर प्लस बैटिंग भी अच्छी कर लेता है। तो यहाँ पे चटर्जी के साथ मैं जाने वाला हूँ। Then यहाँ पे अर्नब नंदी भी बहुत अच्छा ऑलराउंडर है, आपको हर मैच में तीन से चार ओवर डालते हुए नजर आएगा। और बैटिंग भी इसने उस टूर्नामेंट में ओके ओके करी थी, तो यहाँ पे आपको चार ओवर में नजर आएगा। बट मैं यहाँ पे चटर्जी को थोड़ा प्रेफर करूँगा कि चटर्जी थोड़ा अच्छा विकेट टेकर बॉलर है, प्लस अगर बात की जाए चटर्जी के साथ बॉलिंग के साथ साथ तो यहाँ पे बैटिंग भी कर लेता है। बाकी यहाँ पे आता है ए दीप, आकाशदीप।
ए दीप के बारे में बात करें तो ये डेथ में बॉलिंग कर रहा है पॉरल के साथ। अब डेथ में कैसे कहते हैं, पंद्रह से बीस ओवर के बीच में जो ओवर्स होते हैं उसे डेथ ओवर्स कहते हैं, जहां आपको विकेट मिलने के हाई चांसेस रहते हैं, जहां की बैट्समैन हिट करने जाते हैं क्योंकि लास्ट ओवर्स होते हैं और रन बढ़ाने होते हैं, तो यहाँ पे वो हिट करने जाते हैं और विकेट मिलने के चांस है। तो यहाँ पे बॉलिंग कर रहे हैं ईशान पौरेल, ए दीप और एम कुमार। तो याद रखना कि मैं जाने वाला हूँ यहाँ पे ए दीप के साथ, तो तीन से चार ओवर ये भी डालते नजर आएगा। Then यहाँ पे ईशान पौरेल जो उनकी टीम का सबसे बेस्ट बॉलर है और अभी तक दो मैच में सात विकेट ले चुका है। और आपको शायद ना पता हो तो दो साल पहले जो अंडर नाइनटीन हुआ था पृथ्वी शॉ के टाइम पे, तो ये अंडर नाइनटीन टीम का पार्ट भी था और इसने विकेट वहाँ भी टूर्नामेंट में निकाले थे। और अभी रिसेंट में IPL टीम में भी था, बट इंजरी के कारण खेल नहीं पाया। और अभी तक दो मैच खेला, एक में चार एक में तीन, तो सात विकेट निकाल चुका है। आपके लिए Grand League में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए बहुत अच्छी पिक रहने वाला ईशान पौरेल। बाकी एम कुमार भी तीन से चार ओवर करते हुए नजर आ रहा है और यहाँ पे आ, देखोगे तो ठीक ठीक पिक रहेगा। बाकी मैं जो इंपॉर्टेंट प्लेयर टीम में लेने वाला हूँ जिसमें श्रीवत्स गोस्वामी, विवेक सिंह, मजुमदार को मैं लेना चाहता हूँ, कैप्टन भी है टीम का, बट मैं सिर्फ एक रीज़न की वजह से छोड़ के जा रहा हूँ कि मैं मनोज तिवारी के साथ जा रहा हूँ। बाकी शहबाज अहमद चौथा प्लेयर रहने वाला मिले, चटर्जी पांचवा और छठा यहाँ पे रहेगा पौरल। बाकी सातों आप डिसाइड कर सकते हो यहाँ पे नंदी और दीप में से, तो मैं दीप को लेके जाने वाला हूँ। बाकी अगर बॉलिंग में देखोगे तो कौन कितने ओवर कर रहा है, पौरल चार कर रहा है, नंदी तीन चार ओवर कर रहा है, तो Grand League में जरूर ट्राई करना है अर्नब नंदी को। आकाशदीप अपने चार ओवर तीन से चार ओवर कर रहा है और डेथ में बॉलिंग कर रहा है। चटर्जी अपने चार ओवर कर रहा है, मुकेश कुमार अपने चार ओवर कर रहा है। इसको Grand League में दो प्लेयर बता दी मैंने वो Grand League के लिए, नंदी और कुमार। बाकी स्मॉल लीग में एक दो तीन और शहबाज अहमद। शहबाज अहमद ने सिर्फ इस मैच में एक ओवर करा, बट यहाँ पे मुझे लगता है एक्सपेक्टेड है कि चार ओवर करते हुए नजर आ सकता है और बैटिंग करते हुए। बाकी मनोज तिवारी भी पार्ट टाइम बॉलिंग कर लेता है, इसके लिए इसको मैं छोड़ के जाने वाला नहीं हूँ। बाकी जो हैदराबाद की टीम रहने वाली है वो ये रहने वाली है। तन्मय अग्रवाल आज से नहीं खेल रहा, बहुत लंबे टाइम से खेल रहा है और I think मैं सात आठ साल से इसका नाम सुन ही रहा हूँ डोमेस्टिक लेवल पे तन्मय अग्रवाल का, और अच्छा एक्सपीरियंस प्लेयर है। मे बी इनकी टीम का भी रिसेंट में सबसे बेस्ट बैट्समैन होगा वो है तन्मय अग्रवाल, इसलिए इसको कैप्टन भी बनाया गया है। तो मैं इसको टीम में लेने वाला हूँ क्योंकि अच्छा बैट्समैन है और अगर टीम अच्छा गई अच्छा करेगी तो टीम अच्छा कर सकती है। बाकी देखो अब यहाँ पे ये है प्रग प्रज्ञ रेड्डी है, विकेट कीपिंग कर रहा है, बट मेरे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा नहीं ज़्यादा, तो इसलिए मैं ड्रॉप करके जा रहा हूँ। बाकी यहाँ पे मैं बोलूँ तो तिलक अग्रवाल, तिल, तिलक वर्मा के बारे में, तिलक वर्मा अभी जो रिसेंट अंडर नाइनटीन रहा था उसमें टीम का पार्ट था और बहुत अच्छा बैट्समैन है। अभी रिसेंट इंडिया के लिए ही अंडर नाइनटीन खेल के आ रहा है वर्ल्ड कप में, तो अच्छा प्लेयर है और सिलेक्शन रेट में भी इसका दस पंद्रह के आसपास होगा परसेंट के, तो आपको एक जरूर ट्राई करना है। स्मॉल लीग में ट्राई कर सकते हो, इवन आप Grand League दोनों में। और इसने अंडर नाइनटीन में भी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस की थी कुछ मैचेस में। बाकी हिमालय अग्रवाल है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, लास्ट सीजन भी इसने कोई अच्छी परफॉर्मेंस की नहीं, बट यहाँ पे एक प्लेयर है जिसने लास्ट सीजन में बहुत अच्छी बैट परफॉर्मेंस की थी बैटिंग से और जो पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर लेता है, वह है बवंका संदीप। देखो लास्ट सीजन में इसका उठा के देखोगे ना, मैंने पाँच छः मैचेस उठा के देखे यहाँ पे हैदराबाद के लास्ट सीजन में, तो इसमें बवंका संदीप ने बहुत अच्छी अच्छी बैटिंग करी। एक में सेवेंटी फोर रन करे थे, किसी में पच्चीस, किसी में बीस, किसी में तीस, किसी में पच्चीस, तो इसने कंटिन्यूसली बहुत अच्छी परफॉर्मेंस की लास्ट सीजन में। और सबसे बढ़िया पॉइंट इसका पॉजिटिव ये निकल के आता है कि ये एक से दो बार आपको बॉलिंग डालते हुए नजर आएगा। तो संदीप के साथ मैं जाने वाला हूँ। बाकी हमें बुद्धि, मैं ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा नहीं। युद्धवीर सिंह आपको चार ओवर डालते हुए नजर आएगा और सबसे बड़ी बात है कि डेथ में बॉलिंग करेगा पंद्रह ओवर से बीस ओवर के बीच में, तो यहाँ पे विकेट मिलने के चांस नजर आएंगे। तो यहाँ पे युद्धवीर सिंह को आप ट्राई कर सकते हो। बाकी रवि तेजा है जो एक ऑलराउंडर है, अपनी टीम में आप ट्राई कर सकते हो, बैटिंग प्लस बॉलिंग आपको करते हुए नजर आएगा और चार ओवर डालेगा। बाकी यहाँ पे है तनय त्यागराजन, ये भी चार ओवर डाल रहा है और इससे पहले वाले मैच में इसने उन्नीस में भी अच्छी इनिंग खेली थी इक्कीस रन के आसपास की। तो अपनी टीम में आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो और बॉलिंग सेक्शन में आपको अवेलेबल मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे है मिक्किल जायसवाल, नो इंपॉर्टेंट। बाकी है क्षमा मिलिंद। क्षमा मिलिंद इस सीजन में बैटिंग करने नीचे क्यों आ रहा है, क्योंकि लास्ट सीजन में ऊपर बैटिंग करने आता था और चार ओवर ये भी डाल रहा है और ये पंद्रह से बीस ओवर के बीच में बॉलिंग भी कर रहा है। अब इसका सिलेक्शन रेट देखोगे तो सिर्फ बारह परसेंट के आसपास है। तो आपके लिए small league plus grand league के लिए, स्पेशल Grand League के लिए एक सुपर पिक बनती है यहाँ पे क्षमा मिलिंद। इनकी टीम से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्लेयर है जिसको लेना ही लेना है। यहाँ पे अग्रवाल है, बवंका संदीप है और बात करें यहाँ पे युद्धवीर सिंह और यहाँ पे अगर बात करें तो युद्धवीर सिंह और क्षमा मिलिंद में से युद्धवीर सिंह और यहाँ पे त्यागराजन में से किसी एक को ले सकते हो। रवि तेजा को यहाँ पे क्षमा मिलिंद को Grand League में ट्राई करना है। बाकी तिलक वर्मा आपके लिए ऑप्शन है और अभी रिसेंट में अंडर नाइनटीन खेल के आ रहा है तो इसलिए अच्छा प्लेयर भी है। बाकी बॉलिंग में बात करोगे तो यहाँ पे कौन कितने ओवर डाल रहा है, क्षमा मिलिंद चार ओवर डाल रहा है, त्यागराजन चार ओवर डाल रहा है, संदीपन चार ओवर दो से तीन ओवर डालेगा प्लस बैटिंग कर रहा है, आ, क्योंकि बैट, मतलब बैटिंग करेगा तो पार्ट टाइम बॉलिंग कर रहा है। बाकी यहाँ पे बात करें युद्धवीर सिंह तो डेथ में बॉलिंग कर रहा है। बाकी यहाँ पे बात करें रवि तेजा है जो आपको चार ओवर डालते हुए नजर आएगा। बाकी यहाँ पे मिकिल जायसवाल है। देखो आपके लिए मैंने एक बैलेंस टीम बनाने की कोशिश करी और मैंने आपको बता दिया कौन कौन से प्लेयर लेने वाले हैं। यहाँ पे देखोगे तो मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन में लिया है, यहाँ पे लिया है मैंने श्रीवत्स गोस्वामी, क्या सोच के लिया आप देख सकते हो। यहाँ पे सबसे अच्छा विकेट कीपिंग ऑप्शन आपके लिए यहाँ पे है तो मैंने इसी इसके साथ गया हूँ। बाकी मुझे कोई और इतना इंपॉर्टेंट लगा नहीं है और यहाँ पे बाकी ऑलराउंडर्स और बॉलर्स को प्रेफर करूँगा, इसलिए विकेट कीपिंग सेक्शन में सिर्फ एक विकेट कीपर के साथ जाऊँगा, वो है श्रीवत्स गोस्वामी। बाकी यहाँ पे अनुस्तुप मजूमदार को आप ले सकते हो, बट मैं यहाँ पे मनोज तिवारी को प्रेफर करूँगा, यहाँ पे मनोज तिवारी के साथ जाऊँगा। बाकी तन्मय अग्रवाल जो हैदराबाद का बेस्ट बैट्समैन है ओपनिंग करने आएगा, इसके साथ जा रहा हूँ। बाकी यहाँ पे विवेक सिंह के साथ जा रहा हूँ और मैं भी अब एक चेंज कर सकते हैं यहाँ पे। बाकी बवंका संदीप जैसे रहता है लास्ट सीजन इसका बहुत ही गजब का गया, इसलिए मैं इसके साथ जा रहा हूँ। बाकी यहाँ पे है तन्मय अग्रवाल, तन्मय अग्रवाल आपको डालते हुए नजर आएगा, मतलब ओपनिंग करते हुए नजर आएगा। बाकी अगर देखोगे तो हिमालय अग्रवाल है, बुद्धि है, मेरे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे नहीं। बाकी विवेक सिंह अभी तक पूरे टूर्नामेंट में सेकंड हाईएस्ट रन गेटर है, एक में सेंचुरी कर चुका है, एक में चौवन कर चुका है। सिलेक्शन रेट देख पा रहे हो सिर्फ पंद्रह परसेंट है, इसको मिस मत करना, ओपन करेगा। बाकी अभिमन्यु ईश्वरन खेल जाए तो बढ़िया प्लेयर है और अगर ये खेलेगा तो या तो ओपन करेगा या फिर फर्स्ट डाउन करेगा। और वो देखते हैं कि अगर टॉस के बाद पता चलता है कि इसको टीम मौका देती है और खेलता है तो बात वो बात की बात है। बाकी ये इंडिया के लिए इंडिया ए तक खेल चुका है, इंडिया ए का लेवल बहुत बड़ा होता है। I think अगर आपको ना पता बताया तो इंडिया के लेवल इतना इतना लेवल इतना बड़ा होता है कि इंडिया से जस्ट इंडिया के रिप्रेजेंट करने से पहले जस्ट पहले वाला लेवल होता है। बाकी यहाँ पे अभिमन्यु ईश्वरन Grand League में अगर खेलता है। बाकी नीचे देखोगे तो एक चेंज आप Grand League में टीम में कर सकते हो, यहाँ पे बवंगा संदीप की जगह आप Grand League में तिलक वर्मा को ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो स्मॉल लीग में यहाँ पे बवंगा संदीप के साथ जा रहा हूँ, बाकी Grand League में आपको तिलक वर्मा को ट्राई जरूर करना है। बाकी मुझे और कोई इंपॉर्टेंट प्लेयर नज़र नहीं आता। बाकी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कक जो लास्ट में डेथ में बॉलिंग कर रहा है, इसलिए मैं इसके साथ जा रहा हूँ। बाकी ओके ओके पिक रहेगा कार्तिकेयन कक। बाकी आप क्षमा मिलन या फिर रवि तेजा को भी पिक कर सकते हो। बाकी कक आपके चाहो तो आपके पास ऑप्शन है। मेजोरिटी ऑफ जनता गई है, आप या तो जनता को फॉलो करो परसेंटेज देख के, या फिर ये तो मैं यहाँ पे आपको बोलूँगा तेजा ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, या फिर मिलिंद लो जिसने लास्ट मैच लास्ट मैच में दो विकेट भी निकाले हैं और लास्ट सीजन में इसने कंटिन्यूसली हर मैच में दो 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 कई मैचेस में विकेट निकाले थे। तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है। बाकी यहाँ पे मैं शहबाज अहमद के साथ जाऊँगा, चटर्जी के साथ इसलिए जा रहा हूँ क्योंकि चटर्जी को लेने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आपको बॉलिंग में चार ओवर डालते नजर आ रहा है और बैटिंग भी कर लेता है अच्छी खासी। या तो आप करो फिर इसको ड्रॉप करके आप चाहो तो यहाँ पे मजूमदार के साथ जा सकते हो। तो आपके पास ऑप्शन बहुत सारे दिखेंगे। बाकी आपको थोड़ी क्वालिटी और बैलेंस टीम बनानी है तो आपको थोड़ा डिफरेंट सोचना पड़ेगा। बाकी अर्नब नंदी जिसका दो परसेंट के आसपास सिलेक्शन रेट है, चार ओवर कंप्लीट कर रहा है, Grand League की पिक। तो ये छोटे छोटे प्लेयर जिनके ऊपर लोगों का ध्यान नहीं है और जहाँ काफ़ी अपनी क्वालिटी ओवर कर रहे हैं, अगर अच्छा दिन हो तीन चार विकेट लिया तो Grand League में काफ़ी अच्छी रैंक जा सकती है। बाकी तीनों में से अगर आपको मैं बोलूँगा किसको पिक करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी यहाँ पे रवि तेजा शायद मैं भी पिक करूँगी, रवि तेजा बैटिंग भी कर लेता है, तो बाकी अगर आप चाहो तो ले सकते हो। बाकी क्षमा मिलन को Grand League में जरूर ट्राई करना, कक को चाहे तो स्मॉल लीग में ट्राई कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे जा रहा हूँ अब आकाशदीप के साथ, तो यहाँ पे डेथ में बॉलिंग कर रहा है इनके लिए। बाकी यहाँ पे त्यागा राजन की जगह आप चाहो तो ले सकते हो। चार चार ओवर दोनों ही कर रहे हैं, युद्धवीर सिंह या फिर त्यागा राजन। बाकी बैटिंग में दोनों ही इक्वली है। बाकी एक एक मैच में यहाँ पे ऊपर ये करने बैटिंग आए, दूसरे में ये आए, तो बाकी किसी को भी पिक करो दोनों में से, युद्धवीर सिंह या फिर ये, क्योंकि चार प्लेयर आपको हैदराबाद के लेने ही है। बाकी ईशान पौरेल जो इनकी टीम का सबसे बेस्ट बॉलर है और दो मैच में सात विकेट ले चुका है, इसलिए इसके साथ जा रहा हूँ। और एक Grand League की टीम आपको ट्राई करना है यहाँ पे एम कुमार, ये दो मैच में लगातार चार चार ओवर कर रहा है, ध्यान किसी का नहीं है, तो Grand League की सुपर पिक रहेगा। तो स्मॉल लीग की मेरी टीम रहेगी टेम्परेरी, कैप्टन में करने वाला हूँ यहाँ पे। देखोगे तो अगर अगर मान के चलो बंगाल पहले बैटिंग करती है तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे एक एक्स्ट्रा बॉलर के साथ जा सकते हो बवंगा संदीप को ड्रॉप करके आ, इनका। बाकी अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करती है हैदराबाद की तो मे बी ये टीम ओके रहेगी और कैप्टन करने वाला हूँ मैं यहाँ पे श्रीवत्स के साथ ही। और वाइस कैप्टन के लिए मेरे पास मन में दो ऑप्शन चल रहे हैं, एक तो विवेक सिंह जो कि फॉर्म में दो मैच में एक सौ चौवन रन कर चुका है, यहाँ पे एक मनोज तिवारी है जो पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर लेगा, बट सेकंड डाउन बैटिंग करने आ रहा है कि लास्ट मैच की तरह ना हो कि टॉप ऑर्डर ही जीता जाए और बैटिंग ना आए। और तीसरा प्लेयर जो मेरे मन में चल रहा है वो है शाहबाज अहमद, और Grand League में बोलूँगा मैं यहाँ पे ईशान पौरेल। तो शाहबाज अहमद और यहाँ पे विवेक सिंह में थोड़ा कन्फ्यूजन, मैं थोड़ा जा मतलब विवेक सिंह नहीं मनोज तिवारी में, तो यहाँ पे मैं जा रहा हूँ थोड़ा शाहबाज अहमद के साथ। कैप्टन मेरा ही रहने वाला ये, वाइस कैप्टन ये, तो I think ये ऑप्शन अच्छा रहेगा। बाकी अगर बंगाल की टीम पहले बैटिंग करती है तो आप यहाँ पे कैप्टन इसको भी कर सकते हो मनोज तिवारी को एक्सपीरियंस के बेसिस पे। तो मेरी Grand League की टीम रहेगी। बाकी स्मॉल लीग की टीम थी पहले, ये स्मॉल लीग की टीम है।
अब देखो बाई की पिक्स आपके लिए मैंने ये पिक करी है, अभी मैं डिस्कस करता हूँ आपको, पहले Grand League की टीम बता देता हूँ। तो ये Grand League की टीम बनाई है मैंने, क्या सोच के बनाई है, अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करती है, मान के चलो यहाँ पे हैदराबाद की टीम, तो मैंने ये टीम क्रिएट करने की कोशिश करी आपके लिए। यहाँ पे इसको मान के चलो यहाँ पे इसकी जगह ले लो। मैंने कैप्टन रखा यहाँ पे ईशान पौरेल को, वाइस कैप्टन रखा मैंने इसको, और यहाँ पे मनोज तिवारी को ड्रॉप करा, और यहाँ पे रखा वीर सिंह को, मान के कि इन दोनों की पार्टनरशिप ही ओपन में जिता जाएगी। और आएगा भी फर्स्ट डाउन तो अनुस्तुप मजुमदार बैटिंग करने आएगा। आगे तिलक वर्मा को रखा, इसको रखा, तेजा को रखा, और यहाँ पे रखा युद्धवीर सिंह को। बाकी ये तीन मैंने एक्स्ट्रा प्लेयर यहाँ पे दो परसेंट इसका सिलेक्शन है, अर्नब नंदी को लिया है क्योंकि अच्छी बॉलिंग कर रहा है, चार ओवर कर रहा है यहाँ पे। बाकी मैंने प्लेयर सारे बॉलर उठा लिए हैं। तो ये मेरी Grand League की पहली टीम है। ये Grand League की टीम तो है, अगर देखोगे तो मैंने टॉप थ्री उठाया, अनुस्तुप मजुमदार को हटा दो तो मैंने टॉप थ्री उठा लिए यहाँ से। आ, बाकी मैंने देखो तो चार बॉलर रखे हैं, जिसमें देखो तो ऑलमोस्ट सारे चार चार ओवर करते हुए नजर आ सकते हैं। कैप्टन रखा मैंने शहबाज अहमद को, और वाइस कैप्टन किया है मैंने यहाँ पे विवेक सिंह को। और इनकी टीम का सबसे, दोनों टीम में सबसे बेस्ट ऑलराउंडर कौन है, वो है शहबाज अहमद। सबसे बढ़िया बॉलिंग मतलब आप बोलूँगा तो ईशान पौरेल करता है, और यहाँ पे बैटिंग में तो I think आप पता ही है मनोज तिवारी। तो ये मेरी Grand League की टीम टू होने वाली है। अब Grand League की टीम थ्री मान के चलो यहाँ पे क्या रह सकते हो, यहाँ पे फिर आप मान सकते हैं कि ड्रॉप कर सकते हो यहाँ पे। अभी तो मैं बताता हूँ थोड़ी सी टीम बना के यहाँ पे ड्रॉप कर सकते हो आप। तो Grand League की एक टीम ये भी क्रिएट कर सकते हो, जिसमें मैंने क्या करा है कि मान के चला है कि अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करती है हैदराबाद की, और यहाँ पे इनके सारे प्लेयर जल्दी आउट आते हैं, और मान के चलो बंगाल बैटिंग करने आते हैं सेकंड, और इनका एक भी विकेट नहीं गिरता और टॉप ऑर्डर जिता जाता है, दोनों कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दी है। बाकी मैंने पांच बॉलर इनसे उठा लिए, तो मैंने एक टीम सोच के ये बनाई। यहाँ पे भवन का संदीप है, तिलक वर्मा है, यहाँ पे ये है और ये है। अगर आप चाहो तो एक प्लेयर के बारे में और बता सकता हूँ मैं, एक्स्ट्रा अभी तक खेला नहीं है जो दो मैचेस में से, वो है यहाँ पे प्रयास रे बर्मन। ये दिखा देता हूँ कहाँ पे बॉलिंग सेक्शन में दिया होगा। ये भी ये IPL में खेल चुका है बैंगलोर के लिए और बहुत यंग प्लेयर है, मे बी बीस साल का भी नहीं होगा। तो Grand League में आपको जरूर ट्राई करना, अगर आपको खेल जाए टीम में दिख जाए, ठीक है। तो अभी तक खेला नहीं दो में से एक भी मैच। बाकी Grand League की आपको टीम बताई, बाकी बाइक के पिक्स के ऊपर आते हैं अब। तो बाइक के पिक मेरे लिए क्या रहने वाले हैं यहाँ पे, शहबाज अहमद को मैंने लिया है क्योंकि देखो देखो चार ओवर मुझे लगता है अभी तक अभी तक लास्ट मैच में सिर्फ एक ओवर करा, बाकी मुझे लगता है दो या तीन ओवर करेगा। और बाई चांस बेंगलोर पहले बैटिंग भी करे, बंगाल पहले बैटिंग करेगी तो इसकी बैटिंग भी आ सकती है। तो तेईस पॉइंट इसके लिए कुछ नहीं है, क्योंकि बहुत अच्छा फील्डर है और उतना ही अच्छा बैट्समैन भी है, बॉलर भी है। और अगर ऑलराउंडर आपको तेईस पॉइंट में मिल रहा है तो इससे बढ़िया आपके लिए कुछ हो नहीं सकता। तो अपनी टीम में आप ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पे बाई की पिक्स के लिए मेरा पहला ऑप्शन रहेगा यहाँ पे शदा शहबाज अहमद। बाकी बात करेंगे यहाँ पे रहने वाला ईशान पौरेल, जिसकी बॉलिंग अभी दो मैच में सात विकेट निकाल चुका है और उसकी बॉलिंग को देखते हुए लगता है कि काफ़ी अच्छे टच में नज़र भी आ रहा है। और मुझे लगता है अगर दो या तीन विकेट कल भी निकल जाए तो प्रॉफिट दे सकता है, इसलिए मान के चलता हूँ कि ईशान पौरेल मेरे दूसरी पिक रहेगा। बाकी श्रीवत्स गोस्वामी रहेगा मेरे तीसरा पिक। तीसरी पिक मेरे श्रीवत्स गोस्वामी क्यों रहेगा, मैं इसके पीछे रीज़न बता आपको बता देता हूँ। सिंपल रीज़न ये है कि विकेट कीपर है और विकेट कीपर मान के चलो पूरे मैच में अगर इसको दो कैचेस भी मिलती है और ये पच्चीस रन भी मारता है तो आपको प्रॉफिट दे सकता है यहाँ पे श्रीवत्स गोस्वामी। तीसरी पिक ये रहेगी। बाकी तीन मेरे इंपॉर्टेंट रहेगी यहाँ पे शहबाज अहमद, पौरेल और यहाँ पे श्रीवत्स गोस्वामी। और थोड़ा डिफरेंट जाना है तो बट यहाँ पे थोड़ा कम बोलूँगा तो थोड़ा कम बाय करना। बाकी इन तीनों पे आप थोड़ा फोकस कर सकते हो, शहबाज अहमद, ईशान पौरेल यहाँ पे शिवस गोस्वामी और ऋतिक चटर्जी भी ठीक ठाक है, बट बैटिंग थोड़ी ज़्यादा ही नीचे जाएगी, इसलिए मान के चलो ऋतिक चटर्जी को ओके ओके फिफ्टी फिफ्टी मान के चलो। बाकी यहाँ पे तीन प्लेयर जो हैं ये आपके लिए रहेंगे शहबाज अहमद, ईशान पौरल, यहाँ पे श्रीवत्स गोस्वामी, बाकी के बाई के लिए अच्छी पिक्स। तो सारे पॉइंट्स कवर करें। अच्छी लग वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, सब्सक्राइब का रेड बटन नीचे दिखाई दे रहा होगा उसको दबाना और घंटी दबाना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन और मैसेज आपको सबसे पहले आए जब भी वीडियो अपलोड करूँ। दोस्तों और फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कर सकते हो। कमेंट में कोई भी क्वेश्चन पूछो मैं रिप्लाई करूंगा जब भी रीड करूंगा। और टेलीग्राम चैनल कैसे ज्वाइन करना है, वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे आप हमारे टेलीग्राम चैनल के लिंक पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको ज्वाइन कर लेना। Grand League में Rank 1 की फोटो लगी होगी। तो एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे कमेंट में जो आपको लिंक दिया है आपको उसी का यूज़ करना है, तभी आप हमारे सही और ओरिजिनल चैनल के साथ जुड़ पाओगे। तो मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।